दोस्तों क्या आपका Facebook एकाउंट हैक हो चुका है? क्या आप अपने Facebook एकाउंट को recover नहीं कर पा रहा है और आप उसे close करना चाहते हैं, उसे हमेशा के लिए delete करना चाहते हैं? अगर हाँ तो फिर आप इस वीडियो को अन तक watch किजिएगा दोस्तों जब हमारा Facebook एकाउंट हैक हो जाता है या फिर किसी के द्वारा हैक कर लिया जाता है और हम काफी परसानी के बाद भी अगर उसे recover नहीं कर पाते हैं तो हमारी मन में कहीं ने कहीं डर बना रहता है कि उस एकाउंट का जो hacker है उसे कहीं misuse न करें दोस्तों अगर आपकी Facebook एकाउंट किसे ने hack कर लिया है और आप उसे recover नहीं कर पा रहा है तो आपके एकाउंट को misuse कर सकता है अगर उस एकाउंट से कुछ भी गलत करता है तो फिर blame आपे होगा पुलिस आपको पकड़ेगी तो उससे बचने के लिए आपको क्या करना होगा कि अगर आप उस एकाउंट को recover बिल्कुल नहीं कर पा रहे तो आप उस एकाउंट को हमेशा के लिए delete कर दीजिए और कैसे delete करेंगे इसके लिए हम open करते हैं अपने Facebook एप को दोस्तो जब आपका Facebook एकाउंट है खो जाए तो आपको क्या करना होगा कि आप एक दूसरा Facebook आइडी बना लीजिएगा अगर आप दूसरा Facebook आइडी नहीं बना पा रहे तो आप अपनी दोस्त की Facebook को open कीजिएगा और यहाँ पे इस search box में आपका जो account है कुआ है उस account को यहाँ पे आप search कर लीजिएगा for example के लिए मैं उस आइडी को यहाँ से search कर ले रहा हूँ और search कर लेने के बाद दूस्तो आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे click करना होगा इस ती line पे और यहाँ पे आपको एक option मिल जाता है find support और report profile यहाँ पे आपको click करना होगा यहाँ पे दूस्तो अगर आप cannot access my account पे अगर click करते हैं तो यहाँ पे कुछ article मिल जाएगी आप इसे चाहें तो पढ़ सकते हैं और यहाँ पे आप click कीज़ेगा something else पे यहाँ पे आपको click करना होगा और इसके बाद आप click कीज़ेगा यहाँ पे next तो दोस्तो इस तरह से होता क्या है कि Facebook के पास यह जो आपकी account है कोई है उसका report पहुँच जाता है यहाँ पे आप click कीज़ेगा done तो दोस्तो इसी तरह से आपको क्या करना है कि आपको 10-15 फ्रेंड का mobile लेना है और उनकी Facebook open करके आप इसी तरह से अपनी profile पे report कर दीजिएगा तो जब काफी report पहुचता है 10-15 लोगों को एक ही ID पे जब report पहुचता है तो Facebook की team उसको review करती है उसे एक सब्ता से दो सब्ता के अंदर अंदर उस account को delete कर देती है permanently disable कर देती है